नए भारत की नई तस्वीर अब बस एक सपना नहीं ये प्रगती का प्रत्यक्ष सरोवर बन यहां के करोडों देशवासियों की आकांग्षाओं को सीच रहा है सपनों को साकार करके रहेगा ये भव्वे सरोवर फैलते फैलते आज हमें ले आया है विशाखा पट्टनम आज आंधर प्रदेश के विशाखा पट्टनम को मिलने जा रहा है दस हजार करोड रुपे से अधिक की विकासमई परियोजनाओं का उपहा इन परियोजनाओं में शामिल हैं 3128 करोड रुपे की वो परियोजनाएं जो आज राष्ट्र को समर्पित की जा रही है देश की उर्जा सुरक्षा के लिए O.N.G.C. द्वारा कृष्णा गोदावरी बेसिन में आज तक की सबसे गहरी गैस की खोज की गई है जिसको रेकॉर्ड 11 महीनों में मॉनिटाइज किया गया है इस खोज में तीन गैस के कुएं हैं जिनकी गैस उत्पादन कुषमता करीब 3 MMS CMD है 2917 करोड की लागत से मॉनिटाइज किये गए इन कुएं से देश की उर्जा सुरक्षा को और गती मिल रही है साथ ही भारत को गैस आधारित अर्थ विवस्था बनाने की दिशा में ये एक बड़ा कदम है रोड कनेक्टिविटी को बहतर करते हुए नेच 326A के आंधर प्रदेश के 42 किलोमीटर के खंड को पेवड शोल्डर कन्फिगरेशन के साथ दो लेन में विकिसित किया गया है पथा पटनम से शुरू होकर नरसन्ना पेटा के पास एनेच 16 जंक्षन पर राश्ट्री मार्ग का ये हिस्सा समाप्थ होता है ये राश्ट्री मार्ग ओडिशा के गजपती जिले को आंधर प्रदेश के श्रीका कुलम जिले से जोडता है 211 करोड रुपे की लागत से बन कर तयार हुए नेच 326A के इस खंड के विकास से आंधर प्रदेश और ओडिशा राज्यों के बीच बेहतर संपर्क सुनिश्चित होगा आंधर प्रदेश की अर्थ विवस्था को और तेजगती देने के लिए लगभग 7600 करोड रुपे की अन्य परियोजनाओं का शिला न्यास भी आज किया जा रहा है जिनमें शामिल हैं मल्टी मोडल कनेक्टिविटी को सशक्त करते हुए रायपूर और विशाखा पटनम के बीच 465 किलोमीटर का एकनोमिक कॉरिडोर इस कॉरिडोर की कुल 465 किलोमीटर लंबाई में से 100 किलोमीटर लंबाई आंधर प्रदेश राज्य में पढ़ती है परियोजना की कुल लागत 15400 करोड रुपे होगी जिसमें से आंधर प्रदेश के भाग की लागत 3778 करोड रुपे होगी इस परियोजरा में 12 पुल, 27 अंदरपास, 26 बड़े पुल, 34 छोटे पुल, 1 आरोबी और 6 इंटरचेंज का निर्मान शामिल है इस से 36 गड़ और ओडिशा के अध्योगिक नोड्स का विशाखा पटनम बंदरगा और चेन्नई कोलकाता राष्ट्रिय राजमार्ग संख्या सोला से तेज संपर्ख सुनिश्चित होगा उगिशाखा पटनम में पोर्ट कनेक्टिविटी को और बेहतर करने और शहर में ट्राफिक के कंजेशन को कम करने के लिए 566 करोड रुपे की लागत से कॉन्मेंट जंक्षन से शीला नगर जंक्षन तक मौझूदा चार लेन वाले मार्क को छे लेन में चोड़ा किया जा रहा है और बोर्ट की ओर जाने वाले ट्राफिक के लिए अतिरिक्त समर्पित चार लेन कोरिडोर भी बनाया जा रहा है श्रीका कुलम आंधर प्रदेश से अंगुल ओडिशा सक 745 किलोमीटर लंबी प्राकृतिक गैस पाइपलाइन 6.65 MMS CMD कपासिटी वाली पाइपलाइन आंधर प्रदेश के विभिन्द जिलो में घरेलू, उद्योगों, वानिजिक एकाईयों और आटोमोबील क्षेत्रों में प्राकृतिक गैस की आपूरते के लिए महत्वपूर बुनियादी धाचे का निर्मान करेगी जो परियाव स्टेशन का नवीनी करण किया जा रहा है। लगभग 447 करोड रुपे की लागत से होने वाली इस मेजर अपग्रेडेशन से वाइजएक रेल्वे स्टेशन में यात्री अनकूल सुविधाएं प्रदान की जाएंगी। इस अपग्रेडेशन से ये रेल्वे स्टेशन फ्र लगभग 152 करोड की लागत से होने वाले इस अपग्रेडेशन से मचवारों की कई चुनौतियों का निवारन होगा। इस परियोजना में बंदरगाह पर कई सुविधाओं के निर्मान की परिकल्पना की गई है। जैसे एक वातानुकूलित नीलामी हौल, अत्याधुनिक मेकनाइजड, फिश हैंडलिंग और पैकेजिंग सुविधाण, कैंटी, वाहन पारकिंग क्षेत्र और मचली बेचने के लिए दुकाने। इस मॉडरनाइजेशन और अपग्रेडेशन से इस फिशिंग हाबर की हैंडलिंग शमता 150 तन से दुगनी होकर 300 तन प्रते दिन हो जाएगा नए भारत की नई तस्वीर बदलने जा रही है, अब आंध्र प्रदेश के आने वाले कल की छवे, साथ ही ला रही है यहां के लोगों के लिए रोजगार के अनेकों अवसर। इन परियोजनाओं से मिल रही है आंध्र प्रदेश, खासकर विशाखा पटनम को ते